जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. इस खबर को देखकर अंधभक्तों की टोली को सदमा लग सकता है। हिंदू मुस्लिम करने वाले कट्टरपंथियों को सांप सूंघ सकता है। ऐसा क्या हो गया है कि अंधभक्त हो गए हैं शॉक्ड, हम आपको बताते हैं। दरअसल सोशल मीडिया पर एक शेख साहब का जनगण मन गाते हुए वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो को वायरल करते हुए लगातार लोग तारीफों के पुल बांध रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अंधभक्त सट्टे में आ गए हैं। अंधभक्तों को कैसे झटका लगा है, अंधभक्तों का क्या हाल हो चुका है, वो दिखाने से पहले आपको वायरल वीडियो दिखाते हैं। आप वायरल वीडियो में देखिए कि कैसे एक शेख ने विदेशी पोशाक में होने के बावजूद देशी जज्बा दिखाया है।
जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे। गाही तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।
तो आप वीडियो में देख सकते हैं ये शेख साहब हैं, विदेशी पोशाक है। सऊदी अरब में आप जानते हैं कि जैसा कि ऐसा वेशभूषा धारण की जाती है और गा क्या रहे हैं, जनगण मन गा रहे हैं, राष्ट्रगान गा रहे हैं, बिल्कुल सुर लय ताल के साथ गाते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये वीडियो भारी प्रशंसा के साथ सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। हर कोई इसकी तारीफ कर रहा है कि इस वीडियो को देखेंगे तो आपका मन खुश हो जाएगा। एक तरफ लोगों का मन खुश हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ अंधभक्तों का मन दुखी हो रहा है। उनका मन क्यों दुखी हो रहा है आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि ये वीडियो जो है, ये शेख का जो वीडियो है, ये सोशल मीडिया पर जब लगातार वायरल है। संजय त्रिपाठी हैं, एबीपी के पत्रकार हैं, वो भी इसे शेयर करते हैं और लिखते हैं कि क्या बात है शेख साहब। तो क्या बात है शेख साहब के साथ इस वीडियो को लगातार शेख शेयर किया जा रहा है। ये शेख कौन है, आखिर क्यों इतने ज़्यादा वायरल हो रहे हैं, इस पर बात करते हैं। इसके बाद अंधभक्तों पर आएंगे। खबर देखिए नव भारत टाइम्स की, इसमें लिखा हुआ है कि कौन है सऊदी के मुसलमान सिंगर हाशिम अब्बास, जिनके गाने सारे जहां से अच्छा ने जीता हिंदुस्तानियों का दिल। तो ये पहला मौका नहीं है कि जब ये जन गण मन गाते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिनके गाने सारे जहां से अच्छा ने जीता हिंदुस्तानियों का दिल। तो ये पहला मौका नहीं है कि ये जन गण मन गाते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनका नाम हाशिम अब्बास है। ये पहले भी सारे जहां से अच्छा गा चुके हैं, जब जो वीडियो वायरल हो चुका है और हिंदुस्तानियों का दिल जीत चुका है। और अब एक बार फिर से जन गण मन गाते हुए उनका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, तो कई लोग खतरे में आ गए हैं। कैसे खतरे में आए हैं वो बताएंगे, लेकिन पहले खबर में अंदर क्या लिखा है वो सुनिएगा। इसमें लिखा हुआ है कि सोशल मीडिया पर अक्सर बहुत से वीडियो वायरल हो जाते हैं। अब ऐसा ही एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसने हर हिंदुस्तानी का दिल जीत लिया है। कहते हैं संगीत और कला की कोई सरहद नहीं होती। इसका एक सबसे अच्छा उदाहरण सामने आया है, जहां एक विदेशी मुसलमान सिंगर ने भारत के स्वतंत्रता दिवस के मौके पर एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें वो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा गाते हुए नजर आ रहे हैं। तो स्वतंत्रता दिवस के मौके पर इस वीडियो को शेयर किया गया था। वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ, जिसमें उनकी काफ़ी तारीफ की गई, हिंदुस्तानियों का दिल भी जीत लिया। और ये भी कहा जाता है कि कला और संगीत की कोई सरहद नहीं होती। जहां देश में ही हिंदू मुस्लिम के बीच गहरी खाई पैदा की जा रही है, वहीं आप देख सकते हैं कि विदेशों में भी इसकी गूंज है। विदेशों में भी कैसे सरहद को पार करते हुए जो देश की प्रेम की भावना है वो सामने निकलकर सामने आ रही है। खबर में आगे ये भी लिखा हुआ है कि वायरल हो गया है वीडियो। ये वीडियो सोशल मीडिया पर आते ही वायरल हो गया है, लोग इसे खूब शेयर कर रहे हैं। इस गाने को वायरल सिंगर सऊदी अरब के हैं, उनका नाम हाशिम अब्बास है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसमें लिखा हुआ है कि हाशिम अब्बास का ये वीडियो अब चर्चा का विषय बन गया है। एक हफ्ते के भीतर ही इस वीडियो को लाखों लोग देख चुके हैं और सोशल मीडिया पर शेयर कर चुके हैं। तो उनके दोनों वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुए हैं, जिसमें उन्होंने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा गाया है। एक वीडियो में उन्होंने जन गण मन गाया है, जो कि वीडियो मैंने आपको दिखाया है। ये भी वीडियो वायरल हो रहा है। हर कोई कह रहा है कि क्या बात है शेख साहब, क्या गाना गाया है, क्या सुर ताल लगाया है, कैसे देश प्रेम को झलकाया है, वो भी सरहद पार होने के बावजूद। आप वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे देश प्रेम झलक रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ अंधभक्तों को झटका भी लग रहा है। अंधभक्त कैसे सट्टे में आ गए हैं हम आपको बताते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि कैसे हिंदू मुसलमान की नफरत की खेती लगातार देश में की जा रही है। यहाँ पर जो देश में ही रहते हैं उन्हीं को बांटने की कोशिश की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ विदेश से ऐसा वीडियो सामने आता है तो अंधभक्तों का शॉक्ड होना लाजमी है। वीडियो जहां एक तरफ तारीफ के साथ लगातार शेयर किया जा रहा है, तो वहीं अंधभक्तों की टोली ने क्या कारनामा कर दिखाया है वो आपको दिखाते हैं। देखिए, गौरव गुप्ता है, वीडियो को शेयर करते हैं और लिखते हैं कि दुबई का शेख भारत का राष्ट्रीय गान गा रहा है और भारतीय मुस्लिमों को इस्लाम खतरे में पड़ जाता है।
तो इस वीडियो में भी कैसे नफरत को ढूंढना है, कैसे इसको आगे परोसना है, ये अंधभक्तों को अच्छे से आता है कि इससे इस्लाम जो भारत में रहते हैं उनका तो खतरे में आ जाता है, लेकिन दुबई का शेख ये गीत गाता हुआ सुनाई देता है। तो इनको नहीं पता होगा शायद कि अगर ये तो दावा कर सकता है हर कोई कि बच्चे बच्चे के मुंह पर राष्ट्रीय गान है, हर कोई जानता है, जन गण मन गाता है, स्कूल जाता है गाता है, बड़ा हो बूढ़ा हो हर कोई इसे गाता है, चाहे वो देश में रहता हो या फिर भारत को छोड़कर बाहर गया हो, हर किसी को ये आता है, देश प्रेम की ये झलक दिखाता है। लेकिन इसके बावजूद आप देख सकते हैं कि गौरव गुप्ता इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखते हैं कि भारतीय मुस्लिमों का इस्लाम इससे खतरे में पड़ जाता है, कहीं इस्लाम खतरे में पड़ जाता है, कहीं हिंदू धर्म खतरे में पड़ जाता है, हर कोई खतरे में है इनके मुताबिक। और इनकी इसी खतरे के चलते आप जानते हैं कि कैसे घटिया राजनीति अपने चरम पर है। एक वीडियो है जो कि हिंदुस्तानियों का दिल जीत रहा है, तारीफों के साथ वायरल हो रहा है, लेकिन उसमें भी कैसे नफरत घोलना है ये इन लोगों को अच्छे से आता है। उसी का बानगी पेश करता आप ये ट्वीट भी देख सकते हैं, लगभग सेम, लगभग एक ही तरह की भाषा को कॉपी पेस्ट करते हुए इस वीडियो को ट्वीट किया जा रहा है कि शेख साहब तो गा लेते हैं जन गण मन, लेकिन भारत में जो लोग रहते हैं उनको इससे तकलीफ होती है। तो अब यहाँ पर सवाल उठता है कि किसको तकलीफ होती है, आप बताइए यहाँ पर तकलीफ किसको हो रही है वो आपको दिखाई दे रहा है। तो अब आप बताइए कि आपके मुताबिक आखिर कौन खतरे में आ जाता है? जब कोई वीडियो वायरल होता है जो प्रेम की भावना को प्रदर्शित करता है, लोग तारीफ करते हैं, तो अंधभक्तों को आखिर किस बात का दर्द होता है? जो भी आपकी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इस वीडियो पर जो आपका जो कहना है वो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।